हेलो बच्चा लोग मेरे, कैसे हैं आप सभी लोग और कैसी चल रही है आप सभी लोगों की पढ़ाई? तो आज का ये जो हमारा सेशन है, आज हम लोग इस सेशन में अव्यय के बारे में पढ़ेंगे, जो एक बहुत महत्वपूर्ण सा टॉपिक है। आज हम लोग इस टॉपिक के बारे में बहुत सारी बातें डिस्कस करेंगे। और हाँ, बहुत सारे बच्चों का एक प्रश्न है आ, कि मैम आ, ये जो मतलब जो आप सारे टॉपिक को कवर करा रहे हो ये हमारे सिलेबस में नहीं है, ठीक है। बच्चा ये जान लीजिएगा, जो एनटीए एग्ज़ाम करवाता ना, अभी तो उसने एग्ज़ाम को शुरू किया है, एनटीए बहुत सारे एग्ज़ाम करवाते हैं और उनका सिलेबस हर एग्ज़ाम का सेम ही है, जो आपका दिया है वही उनका भी सिलेबस सेम है। और वो जो क्वेश्चन पूछते हैं ना बच्चे, वो आपसे क्वेश्चन बहुत घुमा के पूछते हैं, ठीक है। ये जो सारे टॉपिक है ना ग्रामर के, अगर आपको ग्रामर नहीं पता होगा तो आपके एरर के प्रश्न गलत होंगे कि नहीं गलत होंगे? एकदम गलत हो जाएंगे, ठीक। आपके पैसेज में क्या होगा कि भाई वो डायरेक्ट तो नहीं कहेंगे भाई संज्ञा सर्वनाम क्रिया विशेषण हम आपको देंगे, उन्होंने पैसेज दिया, पैसेज में आपसे पूछ लिया जाएगा कि बताइए इसमें से ये कौन सा अव्यय शब्द है, या आपसे पूछ लिया जाएगा बताइए इसमें से avikari shabd कौन सा है, वो पैसेज से उठाएंगे और उनको दे देंगे। और आप सभी को पता है एक एक प्रश्न कितना महत्वपूर्ण होता है, ये बात भी आप सभी बहुत अच्छे से जानते हैं। और यहाँ पर यहाँ पे तो एक प्रश्न आपका सही होगा तो पांच नंबर आपको मिलेंगे, तो समझ रहे हैं ना। तो ये आप बेफिक्र रहिए, जो भी हम आपको टॉपिक पढ़ा रहे हैं ना बच्चे, ये आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और जब आप ये सारे टॉपिक को कवर कर लेंगे ना, फिर जब आप क्वेश्चन को करेंगे ना, और मैं क्वेश्चन भी आपका करवाऊंगी, आप लोग बिल्कुल भी परेशान मत होइए। प्रीवियस ईयर जो आपके पेपर हुए वो भी मैं आपका करवाऊंगी, जो हो सकते हैं, जो क्वेश्चन आ सकते हैं, वैसे भी मैं प्रश्न आपका करवाऊंगी। ये सब आप बिल्कुल टेंशन छोड़ दीजिए, वो मेरे ऊपर, ठीक है। आप सभी इतना टेंशन मत लीजिए, क्योंकि इतना टेंशन लोगे तो फिर दिक्कत हो जाएगा। बस रिलैक्स हो गए, एकदम एंजॉय के साथ पढ़ाई करिए और वो जो सपना आपने देखा है उस सपने को आप पूरा करिए, उस सपने में आप जिए। तो चलिए फिर क्लास को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आज हम लोग इस सेशन में क्या क्या पढ़ने वाले हैं। तो देखिए आज जो हम लोग इस सेशन में पढ़ेंगे ना, सबसे पहले तो हम लोग अव्यय के बारे में डिस्कस करेंगे, क्योंकि हमारा टॉपिक ही है अव्यय। उसको पढ़ने के बाद फिर हम लोग अव्यय के भेद को डिस्कस करेंगे, ठीक है। फिर लास्ट में क्या है कि भाई हमने इस टॉपिक को कवर कर लिया है, तो ये टॉपिक हमें अच्छे से समझ में आ गया या फिर नहीं आया है, ये जानने के लिए फिर हम इनसे रिलेटेड क्या करेंगे, क्वेश्चन करेंगे। ओके, तो चलिए फिर क्लास को स्टार्ट करते हैं। देखिए अगर हम बात करते हैं अव्यय की, तो अव्यय क्या कहता है कि ऐसे शब्द जिनमें लिंग, वचन, पुरुष कारक आदि के कारण कोई विकार यानी कि कोई परिवर्तन उत्पन्न नहीं होता है, वह शब्द अव्यय कहलाते हैं।
अव्यय सदैव अपरिवर्तित अविकारी रहते हैं, ठीक। मतलब आपने शब्द में पढ़ा था विकारी और अविकारी के बारे में। विकारी में आपने पढ़ा कि जिन शब्दों को हम लिंग वचन कारक इन सब के आधार पर परिवर्तित कर देते हैं वो विकारी, जिनमें आपने संज्ञा को पढ़ा, सर्वनाम पढ़ा, क्रिया पढ़ा और विशेषण पढ़ा। अविकारी ने क्या कहा, भाई हम हैं, हम नहीं परिवर्तित करेंगे, हमारा अपना रूल है, हमारे अपने वसूल हैं, तो ये परिवर्तित नहीं होते हैं, ठीक, वो हमारे अविकारी शब्द कहे जाते हैं। अब जैसे यहाँ पे है वह नित्य नहाता है, आपको एक वाक्य लिख के दिया। अब ये बताइए जो नित्य शब्द है, क्या अगर लिंग वचन कारक परिवर्तित हुआ तो क्या नित्य शब्द परिवर्तित हो जाएगा? अगर यहाँ पे होता वह नित्य नहाती है, ये थोड़ी ना हो जाता कि अगर क्रिया स्त्रीलिंग है तो वह नित्य नहाती है, तब भी तो आपका नित्य ही रहेगा ना। वे कब आए गए, ठीक है, अगर यहाँ पे वे कब गए ये भी है, तब भी जो है यहाँ पे कब शब्द आएगा। राम कब गए तब भी वहां पे जो है आपका कब शब्द आएगा। सीता कब गई तब भी आपका कब शब्द आएगा। मतलब ये जो आपका शब्द दिया है ये शब्द कभी भी आपका परिवर्तित नहीं हो सकता है। मीना कल जाएगी, ठीक, अब यहाँ पे जो ये बच्चा मेरे कल शब्द दिया है ये कल आपका कभी परिवर्तित नहीं हो सकता है, ठीक है। आपका कोई भी लिंग हो, कोई भी वचन हो, कुछ भी हो, लेकिन ये जो आपका कल शब्द है ना, ये कभी भी आपका परिवर्तित नहीं हो सकता। वह प्रतिदिन पढ़ता, अब यहाँ पे ये जो प्रतिदिन शब्द है, अगर यहाँ पे सीता होती तब भी आपका सीता प्रतिदिन पढ़ती है, तब भी आपका क्या हो जाता भाई, आपका जो है कर्ता भी परिवर्तित हो जाता, क्रिया भी परिवर्तित, लेकिन आपका प्रतिदिन शब्द परिवर्तित होता नहीं, परिवर्तित होता ना। क्यों नहीं परिवर्तित होता? क्योंकि भाई वो अव्यय है, वो अविकारी है, वो कह रहा है कि हमें आप किसी भी प्रकार से परिवर्तित नहीं कर सकते हैं, हम जैसे हैं वैसे ही रहेंगे, कुछ भी हो जाएगा, ठीक है। तो आपको जो अव्यय शब्द होते हैं वो क्या है, उन उनमें कभी कोई विकार उत्पन्न नहीं किया जा सकता है, उनमें कभी कोई परिवर्तन नहीं किया जा सकता है। अब पॉइंट समझ में आया? आगे नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए अव्यय के भेद की बात करें तो इसमें हम लोग क्या पढ़ेंगे, क्रिया विशेषण अव्यय के बारे में पढ़ेंगे, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मादि बोधक और निपात के बारे में पढ़ेंगे, ठीक। क्रिया विशेषण जो होता है ये क्या करता है, क्रिया की विशेषता जो बताते हैं शब्द, वो हमारे क्रिया विशेषण। संबंध बोधक में क्या होता है कि जो जो है दो वाक्यों के बीच में, दो वाक्यांशों के बीच में संबंध बताते हैं। समुच्चय बोधक दो शब्दों या पदों के बीच में ये संबंध बताते हैं। विस्मादि बोधक में क्या होता है, जो घृणा, हर्ष जो आपका होता है, आश्चर्य, इन सब का बोध कराते हैं। और निपात क्या होता है कि कोई शब्द आता है जिसपे बल दिया जाता है, ठीक है।
ये हमेशा क्या होता है, शब्द के साथ आते हैं और उस पर क्या देते हैं, बल देते हैं, वो हमारे निपात कहलाते हैं। इनको हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। बहुत अच्छे से पढ़ना बच्चे मेरे, जहां पे कोई कंफ्यूजन होगा, जहां पे कुछ ऐसा होगा कि नहीं समझ में आया है, पूछना है कि मैम ये चीज नहीं समझ में आया है, ठीक है। आप एक बार पूछोगे हम दस बार बताएंगे, लेकिन समझ में आना चाहिए। और ये दिमाग से एकदम निकाल दीजिए बच्चा मेरे कि ये सब हमारे में नहीं आता, आपके में सब आता है, सब कुछ आपको पढ़ना होता है बच्चा मेरे। वो कहीं से कोई भी प्रश्न आपसे पूछ सकते हैं, कहीं किसी भी तरह आपको घुमा सकते हैं। तो हमारे लिए एक एक नंबर बहुत महत्वपूर्ण होता है। जब आपका एक नंबर से रुक जाएगा, उसमें सिलेक्शन नहीं होगा, तो उस टाइम बहुत तकलीफ होती है। और पता है जब क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा ना उससे, तब यही सोचोगे काश मैम वो वाला टॉपिक पढ़ा देती तो हमारा ये प्रश्न गलत नहीं होता। ये सबसे पहले आप ही लोग बोलोगे जो आज बोल रहे हैं कि मैम इस टॉपिक से नहीं आता, इस टॉपिक से नहीं आता। इसलिए बहुत अच्छे से आप टॉपिक को पढ़िए, हर एक टॉपिक को। चलिए आगे देखते हैं। सबसे पहले हमारा क्या है, क्रिया विशेषण अव्यय। ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है जो अव्यय शब्द क्रिया की विशेषता को बताते हैं। विशेषण किसकी विशेषता बताता था? संज्ञा और सर्वनाम की, ठीक है। संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्द क्या कहलाते थे? विशेषण, ठीक। और जो अव्यय शब्द क्रिया की विशेषता को बताते हैं उन्हें क्रिया विशेषण अव्यय कहते हैं। जैसे आपका जल्दी, अचानक, कल, ये सारे शब्द। जैसे अचानक आ गया। अब देखिए ये जो आपका बच्चा मेरे अचानक शब्द दिया गया है वो आ गया की विशेषता बता रहा है कि नहीं, क्रिया की विशेषता बता रहा है कि नहीं बता रहा है। परसों घर जाओगे, अब यहाँ पे ये जो परसों शब्द है वो घर जाने की विशेषता बता रहा है कि नहीं, क्रिया की विशेषता बता रहा है कि नहीं बता रहा है। शीघ्र जाओ, ये जो शीघ्र शब्द है वो क्रिया की विशेषता बता रहा है कि नहीं बता रहा है। तो जो शब्द क्रिया की विशेषता को प्रकट करते हैं, जिस शब्द से क्रिया की विशेषता बताई जाती है, हमारी हिंदी में उसे क्या कहा जाता है बच्चे मेरे? क्रिया विशेषण कहा जाता है, ठीक है। आपसे पूछा जाए कि जो क्रिया विशेषण है वो कैसा है, विकारी है या अविकारी है, तो आप क्या बताएंगे? क्रिया विशेषण एक अविकारी होता शब्द होता है। Points clear? डन। लेकिन विशेषण क्या है? वो विकारी है, उसको आप परिवर्तित कर सकते हो, ठीक है। तो विशेषण और क्रिया विशेषण में क्या डिफरेंस है? विशेषण हमेशा किसकी विशेषता बताएंगे? संज्ञा और सर्वनाम की। लेकिन क्रिया विशेषण हमेशा जो विशेषता बताएंगे वो क्रिया की विशेषता बताएंगे। बहुत बढ़िया, गुड। अगला नेक्स्ट देखिए, क्रिया विशेषण के अगर हम भेद की बात करते हैं, क्रिया विशेषण बोले कि भाई हमारे चार बेटे हैं, उनके चार बेटों का नाम क्या है? एक का नाम है कालवाचक क्रिया विशेषण। भाई देखिए हमारे जो और का नाम होता है वो पीछे जुड़ जाता है ना। काल वाचक इनका नाम था, इनके पिताजी का नाम पीछे जुड़ा, ठीक है, सरनेम क्रिया विशेषण। दूसरी इनके बच्चे का क्या नाम था? परिमाण था, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। तीसरे बच्चे का नाम क्या था इनके? स्थान, ठीक है, स्थानवाचक क्रिया विशेषण। और इनका जो चौथा बेटा था उसका नाम क्या था? रीतिवाचक क्रिया विशेषण। तो क्रिया विशेषण अव्यय के कितने बेटे थे? चार। कौन कौन? काल, स्थान, रीति और आपका क्या था? परिमाण। ये चार बेटे थे आपके क्रिया विशेषण अव्यय के। डन। अब थोड़ा आइए इनके बारे में थोड़ा जान लें, इनके नेचर के बारे में जान लें, ठीक। हर बच्चे के बारे में जानना जरूरी होता है भाई। हमने जान लिया कि उनके चार बेटे थे, लेकिन हर एक बेटे के बारे में भी जानना जरूरी है ना। तो आइए देखते हैं इनके पहले बेटे की तरफ बढ़ते हैं। पहला बेटा इनका कालवाचक कहता है कि हम जो है ना, मतलब काल कह रहा है कि हम जो हैं, हमसे काल का मतलब होता है समय, सिंपल सी बात है, ये हमें भी पता आपको भी पता है। तो ये कह रहे हैं कि जिन शब्दों से क्रिया होने के समय का पता चलता है, काल का मतलब समय ही तो होता है ना, समय का पता चले उसे कालवाचक क्रिया विशेषण अव्यय कहते हैं। समय समझ रहे हो ना, जैसे हम कह दें शाम, सुबह, दोपहर, आज, कल, परसों, नरसों, ठीक है, ये सारी चीजें क्या है, अब, तब, जब, कब, इससे हमें क्या पता चल रहा है? समय का पता चल रहा है ना। मतलब देखते हो ना ट्रक के पीछे लिखा रहता है ना, तुम कब आओगे, लिखा रहता है कि नहीं लिखा रहता है? भाई वो समय के बारे में ही तो उससे पूछ रही कि भैया कब आओगे, ठीक है। तो क्या होता है, जिस अव्यय से हमें समय का पता चलता है, जिन शब्दों से क्रिया के होने का समय पता चले, समय का बोध हो, हमारी हिंदी में उसे क्या कहा जाता है? कालवाचक क्रिया विशेषण अव्यय कहा जाता है। अब कोई भी दे दे, आपसे पूछा जाए कि अब कौन सा अव्यय है? कालवाचक। जब कौन सा अव्यय? कालवाचक। तो अब, जब, तब, ठीक है, कब, सुबह, शाम, दोपहर, आज, कल, परसों, कुछ भी दे जिससे आपको समय का बोध हो, आपको तुरंत बता देना है कि वो क्या है, कालवाचक। जैसे यहाँ पे दिया ना, मीना परसों चला गया। मीना लड़का का नाम भी होता है, लड़की का, तो कंफ्यूज मत हो जाना कि मीना है वो तो लड़की है, मीना दोनों का नाम होता है। अब यहाँ पे मीना लड़का है, मीना परसों चला गया। अब ये जो परसों शब्द है, इससे हमें समय के बारे में बोध हो रहा है कि नहीं? अजय कल जयपुर जाएगा, ठीक है। अब ये जो कल शब्द बच्चे मेरे दिया है, इससे हमें समय का बोध हो रहा है कि नहीं हो रहा है? तुम कब, वही वाला ना, तुम कब आओगे, उससे कब शब्द से हमें क्या है, समय का बोध हो रहा है कि नहीं? राम कल आएगा, हमें समय का बोध हो रहा है कि नहीं? ठीक है, तो जिससे हमें समय का बोध होगा वो कालवाचक। पॉइंट्स क्लियर? कालवाचक में चाहे वो शब्द लिख के दे तो भी आप बता ले जाएंगे, वाक्य लिख के देगा तो भी आप बता ले जाएंगे, है कि नहीं? चलो डन ना, आगे नेक्स्ट देखते हैं। अगला देखिए, स्थान। स्थान से पता ही चल रहा है कि भाई कोई स्थान के बारे में बात कर रहे हैं, है कि नहीं है? कह रहे हैं कि जिन अव्यय शब्दों से, यानी कि कोई आपका avikari shabd है, कोई आपका अव्यय शब्द है, उससे क्रिया के होने के स्थान का पता चलता है, उसे स्थानवाचक क्रिया विशेषण अव्यय कहते हैं। मतलब इनके दूसरे बेटे स्थानवाचक कह रहे हैं कि भाई अगर हम रहें, हम हैं, तो हम स्थान का बोध कराएंगे। ठीक, जैसे यहाँ, वहाँ, जहाँ, तहाँ, कहाँ, ऊपर, नीचे, आगे, पीछे, ठीक है, बाएं, दाएं, कुछ भी ऐसा लिख के बच्चे मेरे दे दिया जाएगा। इससे क्या होगा, आपको स्थान का बोध होगा कि नहीं होगा? सामान ऊपर रखा है, भाई स्थान का बोध हो रहा है कि नहीं हो रहा है? राम नीचे बैठा है, स्थान का बोध हो रहा है कि नहीं? सीता आगे खड़ी है, स्थान का बोध हो रहा है कि नहीं? मैं पीछे चलूंगा, स्थान का बोध हो रहा है कि नहीं बोध हो रहा? हो रहा है ना। तो आपको कोई भी शब्द ऐसा दिया अविकारी जिससे आपको क्रिया के स्थान के बारे में बोध हो, हमारी हिंदी में उसे स्थानवाचक क्रिया विशेषण के नाम से जाने जाते हैं। जैसे आपको दिया ना यहाँ, वहाँ, जहाँ, तहाँ, जैसे तुम्हारा घर कहाँ है, अब कहाँ शब्द से हमें स्थान के बारे में बोध हो रहा है कि नहीं? ये स्थान है कि तुम्हारा घर कहाँ है, स्थान के बारे में हो रहा है ना। तुम छुट्टी में घूमने कहाँ जाओगे, ठीक है, तुम कहाँ खड़े हो, स्थान का बोध हो रहा है कि नहीं हो रहा? खड़े होने के बारे में बताया जा रहा है कि नहीं? मैं ऊपर जा रहा हूँ, स्थान के बारे में बोध हो रहा है कि नहीं बोध हो रहा है? हो रहा है ना। मैं नीचे बैठूंगी, स्थान के बारे में बोध हो रहा है कि नहीं? तो कुछ भी बेटा, चाहे वो आपको वाक्य में लिख के दे दे या फिर शब्द के माध्यम से लिख के दे दे, अब मुझे नहीं लगता है आपको इसमें भी कोई कंफ्यूजन होगा इनके दोनों बेटों में, ना तो काल में ना तो स्थान में। डन ना? फिर भी फिर भी कहीं पे कोई भी कंफ्यूजन होगा, किसी भी प्रकार की परेशानी होगी, किसी भी प्रकार की समस्या होगी बच्चा मेरे, तो ज़रूर से ज़रूर पूछ लीजिएगा कि मैम ये चीज़ नहीं समझ में आया है। चलिए आगे देखते हैं।
देखिए आगे हमारा क्या है, परिमाण। परिमाण का मतलब जानते हो ना, माप तौल, नाप तोल जो बोलते हैं आप। एक होता है परिणाम। परिणाम का मतलब होता है रिजल्ट। पढ़ाई करने के बाद आएगा, जब एग्जाम दे लेंगे तो आएगा परिणाम आपका। लेकिन अभी हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, अभी हम लोग परिमाण के बारे में पढ़ रहे हैं। परिमाण क्या कहता है कि जिन शब्दों से क्रिया के नाप तौल, माप अथवा परिमाण का पता चलता है उन्हें परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे बहुत, थोड़ा, जरा सा, कम, ठीक है। ये जो सारे शब्द हैं इससे हमें क्या हो रहा है, माप तौल के बारे में बोध हो रहा है ना। जैसे कहते हो ना जरा सा जो है दीजिएगा, का मतलब क्या है, परिमाण है ना। जैसे तुम थोड़ा कम बोला करो, कम है यहाँ पे, अब थोड़ा कम बोला करो, आपका ये कम शब्द जब दिया, ठीक है, अब ये कम शब्द दिया तो आपका क्या है, कितना बोला करें, थोड़ा कम बोला करिए, ठीक। आपका क्या एक परिमाण के बारे में बोल, एक माप तौल के बारे में बोल कि भाई माप तौल के बोलना है। अब ये थोड़ी ना कहा जाएगा कि एक बोलिए दो बोलिए। मुझे कम टॉफी मिली है, यानी कि माप तौल परिमाण के बारे में बोध हो रहा है ना, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे थोड़ा आराम करिए, जरा सा खाना दीजिए, ठीक है, कम दीजिएगा, बहुत सा जो है रख लीजिए। तो आपका ये सारी चीजें क्या है, जिनसे आपको जो भी शब्द आपको दे और वो शब्द क्या हो। अब देखिए बहुत शब्द कोई समय का नहीं बोध करा रहा है, कोई आपका जो है उसका स्थान के बारे में नहीं बोध करा रहा, थोड़ा शब्द ऐसा कुछ नहीं, आपका जरा सा शब्द ऐसा कुछ नहीं, कम शब्द, ये सब ये सारी चीजें किसके बारे में बोध कर, नाप तौल के बारे में ही तो बोध करा रहे हैं, परिमाण के बारे में ही तो बोध करा रहे हैं। ऐसे शब्द जो होते हैं, तो जब ऐसे शब्द आते हैं तो वो हमारे क्या हो जाते हैं, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। डन बच्चे। अगला हमारा है रीतिवाचक क्रिया विशेषण। रीति का मतलब होता है बच्चा तरीका, विधि, ठीक। जैसे जिन शब्दों से क्रिया के होने की रीति यानी कि विधि का पता चलता है उसे रीतिवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं, ठीक है। जैसे आपका हो गया तेज हो गया, आपका हो गया धीरे हो गया, ठीक। ये सारी चीजें क्या होता है, ये सारी चीजें जो है रीति, एक विधि के बारे में बता जो है पता चलता है। जैसे कार तेज चलती है, अब ये जो तेज शब्द है ये इस चलने, कार के तेज चलने के विधि तरीके के बारे में बताया जा रहा है कि नहीं, तुम तेज दौड़ती हो, अब ये तेज शब्द है, ठीक, तो ये क्या हो जाएगा, जो है ये इसके रीति, इसके जो है विधि के बारे में बता रहा है कि नहीं। राधा, राधा धीरे चलती है, धीरे चलती है। ठीक, अब ये बताइए, ये जो धीरे शब्द है ये इनके चलने की जो है बारे में बता रहा है कि नहीं बताया जा रहा है, इसके रीत तरीके के बारे में बताया जा रहा है कि नहीं बताया जा रहा है? तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये हमारे क्या हो जाते हैं, ये हमारे रीत, जिन शब्दों से क्रिया के रीति विधि का पता चलता है। मैं अवश्य आऊंगा, मैं अवश्य आऊंगा। अब यहाँ पे देखिए ये अवश्य शब्द क्या, उसके रीति के बारे में बता रहा है कि नहीं, उसके तरीके के बारे में बताया जा रहा है कि नहीं, उसके विधि के बारे में बताया जा रहा है कि नहीं। तो जिन शब्दों से आपको रीति, किसी चीज के विधि के बारे में पता चलता है, वो हमारा क्या कहलाता है, रीतिवाचक क्रिया विशेषण कहलाता है। डन बच्चे, सभी को समझ में आए इनके चारों बेटों के बारे में क्रिया विशेषण के? कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं ना? कंफ्यूजन होगा तो पूछ लेना बच्चे मेरे, ठीक है, जरा सा भी। चलिए आइए आगे देखते हैं। संबंध बोधक अव्यय। संबंध बोधक अव्यय जो कहता है, ये कहता है जो शब्द वाक्य में संज्ञा या सर्वनाम के बाद आकर उनका संबंध वाक्य के दूसरे शब्द से दिखाए उसे संबंध बोधक अव्यय कहते हैं। जैसे के साथ, पास, आगे, समान, सामने, बाहर, कारण, तुल्य, सदृश, ठीक है, आपका के बिना आपका दे दिया जाए जैसा, तैसा, जो, शो, ऐसे कोई भी शब्द अगर आपको दे दिया जाए, जिसका, उसका, ऐसा कोई भी शब्द अगर आपको दे दिया जाता है, ये सारे क्या हो जाते हैं, संबंध बोधक अव्यय कहलाते हैं। जैसे मैं राम के बिना नहीं जाऊंगा, मैं राम के बिना नहीं जाऊंगा, नहीं जाऊंगा, ठीक। अब देखिए ये जो के बिना शब्द है ना, ये नहीं जाने में राम पर जो है निर्भर है कि नहीं निर्भर है, संबंध को बता रहा है ना के बिना शब्द। तो यहाँ पे क्या है, ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा संबंध बोधक अव्यय हो गया कि नहीं हो गया। तो वही कहा जा रहा है जो शब्द वाक्य में संज्ञा या सर्वनाम के बाद आकर, ठीक है, क्या करते हैं, उस आकर उसका संबंध जो होता है वो दूसरे शब्द यानी कि वाक्य में जो दूसरा पद है उसके साथ जब दिखाते हैं तो वो हमारे संबंध बोधक अव्यय कहते हैं, ठीक है। जैसे सीता के, सीता के सादृश्य सादृश्य कोई नहीं, मतलब सीता के समान कोई नहीं। अब देखा, किसी का नहीं होना सीता पर निर्भर है कि नहीं निर्भर है, तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, संबंध बोधक अव्यय हो जाएगा। और पता है संबंध बोधक अव्यय का कोई भी शब्द अगर आ जाता है ना, उनका प्रयोग मिश्रित वाक्य में प्रयोग किया जाता है। मिश्रित वाक्य पढ़ेंगे ना तो वहां पे भी कोई भी संबंध बोधक अव्यय अगर अव्यय आपको दिखाई दे, आप फटाक से बता देंगे ये वाक्य हमारा क्या है, मिश्रित है। और अगर कभी भी समुच्चय बोधक अव्यय आपको अगर दिखाई देता है तो वो वाक्य हमेशा क्या हो जाता है आपका, क्या है, सरल, मिश्रित, और तीसरा क्या हो जाता है, जल्दी से बताइए, सोच के बताइए फटाक से, मैं कमेंट में चाहती हूँ फिर मैं बता रही हूँ। अगर कोई भी मिश्रित तीन प्रकार के वाक्य होते हैं ना, चलो जल्दी से बताओ, मैं बता रही हूँ। देखो यहाँ पे के सदृश शब्द दिया गया है ना, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा क्या हो जाएगा, संबंध बोधक अव्यय हो जाएगा। जैसे आ, सीता के तुल्य कोई नहीं, ठीक है, या जो है आ, आपको दे दिया गया कि जो मेहनत करता है वही सफलता पाता है, तो वहां पे भी हमेशा क्या हो जाएगा, वहां पे भी हमेशा आपका संबंध बोधक अव्यय हो जाएगा। ठीक है, डन सभी को, बहुत बढ़िया। आगे नेक्स्ट देखते हैं, वाक्य आया कि नहीं, सरल, संयुक्त और मिश्रित। तो कभी भी समुच्चय बोधक आएगा तो क्या हो जाएगा, संयुक्त, और कभी भी संबंध बोधक आएगा तो मिश्रित, याद रखना बच्चे मेरे। अगला देखिए, समुच्चय बोधक अव्यय क्या कहता है कि जो अव्यय दो या दो से अधिक शब्दों, वाक्यांशों अथवा वाक्यों को आपस में जोड़ते हैं या अलग अलग करते हैं, उन्हें समुच्चय बोधक अव्यय कहते हैं। अब ये क्या होता है, इनको अगर आप अलग करना चाहते हैं ना समुच्चय बोधक को, तो आप अलग कर सकते हैं। इसमें जैसे आपका क्या आ जाता है, इसमें और आ जाता है, और, अथवा, ठीक है, यवम, किंतु, परंतु, या, अतः, ऐसे कोई भी अगर आपको दे दिया जाए शब्द ना, ये शब्द आपके समुच्चय बोधक अव्यय में आते हैं। ये हमेशा अगर आते हैं ना तो इनमें आसानी से जो शब्द होते हैं उनको आप अलग भी कर सकते हैं, लेकिन संबंध बोधक अव्यय में क्या होता है कि आप उनको अलग अलग नहीं कर सकते हैं। ठीक है, अगर आप उनको अलग किए तो वाक्य आपका पूरा नहीं हो जाता। अब जैसे देखिए, माता और पिता सो रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए अगर हम माता और पिता को अलग अलग भी करना चाहें तो कोई दिक्कत नहीं है।
आ, आम या केला खाओ, ठीक, यहाँ पे देखिए अलग अलग किया जा सकता है इनको ना, तो जो दो शब्दों को जोड़ते हैं, ठीक, वो हमारे क्या होते हैं, समुच्चय बोधक। ये स्वतंत्र होते हैं, इनको आप अलग अलग कर सकते हैं, लेकिन संबंध बोधक अव्यय में कभी भी आप उनको अलग अलग नहीं कर सकते हैं। समझ में आया दोनों की नहीं है? अगर कभी भी समुच्चय बोधक अव्यय का कोई शब्द आता है और, अथवा, एवं, किंतु, परंतु, या, अतः, कुछ भी ऐसा, वो हमेशा आपका क्या हो जाता है, संयुक्त वाक्य होता है। और जो, शो, जैसा, तैसा, जिसका, के बिना, के समान, ठीक है, कोई भी ऐसा शब्द आता है जिसका, उसका, वो सारे क्या होते हैं, संबंध बोधक अव्यय में। और वाक्य की अगर हम बात करते हैं तो जो वाक्य होता है वो हमेशा मिश्रित हो जाता है। क्लियर हुआ बेटा? किसी को कोई कंफ्यूजन? अगर कहीं पे कोई कंफ्यूजन होगा, कोई परेशानी होगी बच्चा मेरे, तो ज़रूर से ज़रूर पूछ लीजिएगा कि मैम ये चीज़ नहीं समझ में आया। आगे नेक्स्ट देखते हैं। अगला है विस्मयादिबोधक अव्यय। पढ़े हैं ना विस्मयादिबोधक के बारे में। जिन शब्दों से हर्ष, ये तो इजी सा है, बहुत इजी सा है, शोक, घृणा, आश्चर्य, भय, इन सब का भाव प्रकट होता है, हमारी हिंदी में उसे क्या कहा जाता है, विस्मयादिबोधक अव्यय कहा जाता है। जैसे छी, अरे वाह, हाय, आहा, ठीक, ठीक है, ये सारे क्या, इनके साथ क्या लगता है, इनके साथ आपको विस्मय बोधक चिन्ह जरूर दिखाई देते हैं, जिससे आप पहचान जाते हो कि ये हमारा विस्मयादिबोधक अव्यय होता है। ठीक है, जैसे मैंने आपको आ, क्या पढ़ाया था संबोधन कारक में, वहां पे क्या होता है, विस्मयादिबोधक अव्यय के ही तो शब्द आ जाते हैं, जिनमें आप संबोधन के शब्द जो आ जाते हैं वो कभी भी क्या होता है, उसमें कोई विभक्ति चिन्ह आपका नहीं लगता है। तो यही सारे होते हैं। अब देखिए इनके बारे में अगर हम बात करें, इनके कई प्रकार होते हैं बेटा। विस्मयादिबोधक अव्यय जो होता है वो कई प्रकार का होता है। जैसे देखिए, जैसे आपका हर्ष बोधक, हर्ष बोधक में क्या हो, जैसे आप बोलेंगे वाह क्या बात है, जब खुश होते हो ना बोलते हो ना अरे वाह क्या बात है, क्या बात है, आहा दिल खुश हो गया, बोलते हैं ना। तो ये जो हर्ष बोधक है ना, इससे क्या हो जाता है कि आप जब विस्मय बोधक अव्यय जब आता है वो क्या करता है, खुशी का बोध कराता है। ऐसा अगर होता है तो हमारा हर्ष बोधक। शोक में क्या होता है कि हमेशा दुख का, जैसे कहते हो ओह ओह हाय ठीक है, ये ये शब्द जब आते हैं इससे आपको क्या होता है, शोक के बारे में बोध होता है कि नहीं? आश्चर्य की अगर हम बात करते हैं तो आश्चर्य में क्या होता है, जैसे आप कहते हो वाह, कहते हैं ना जब कुछ ऐसा हो जाता है वाह, या फिर क्या, हाँ, ऐसे बोलते नहीं है जब कोई आश्चर्य वाली बात रहती है तो इस तरीके से आप प्रकटीकरण करते हैं ना। तिरस्कार बोधक में क्या होता है, जैसे बोलते हैं छी छी, दूर दूर नहीं बोलते हैं छी छी, हटो हट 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 हट, ऐसे करके बोलते हैं ना। तो ये हमारा क्या हो, जैसे छी छी या फिर हट, ये जो शब्द हो जाते हैं ना ये हमारे तिरस्कार। डन, सभी को समझ में आ रहा है ना? कहीं पे किसी को कोई कंफ्यूजन अगर है तो बता दीजिएगा कि मैम ये चीज नहीं समझ में आया है, ठीक है ना बेटा मेरे, ताकि जो है अगर कहीं पे कंफ्यूजन रहे तो वो दूर कर सकें। अनुमान बोधक में क्या होता है, जिसमें अनुमान, जैसे आप कहते हो ठीक, ठीक है। संबोधन में क्या होता है, हे, हो, ये सारे शब्द नहीं कहते हो हे हो, तो ये आप, आप क्या करते हैं, किसी को पुकार ही रहे होते हैं ना, जब आप किसी को पुकार रहे होते हो तो वहां पे संबोधन बोधक अव्यय का प्रयोग किया, किया जाता है कि नहीं। स्वीकार बोधक में कहते हो हाँ, जब आप स्वीकार करते हैं, या फिर जी मुझे स्वीकार है, तो ये क्या हो जाता है, ये आपका स्वीकार बोधक में होता है। तो इसे हमें हर्ष शोक बोधक के रूप में प्रयोग किया जा सकता है, आश्चर्य बोधक के रूप में, तिरस्कार बोधक के रूप में, अनुमान बोधक के रूप में, संबोधन बोधक या फिर स्वीकार बोधक में। डन सभी को। आगे नेक्स्ट देखते हैं निपात। निपात में कहा जाता है कि जो अव्यय शब्द किसी शब्द के बाद लगकर उसके अर्थ या अभाव में विशेष बल देते हैं, ठीक है, ये भाव है, अभाव मत समझ लीजिएगा, अर्थ या फिर भाव में क्या देते हैं, विशेष बल देते हैं, उन्हें निपात कहते हैं। शब्दों के बाद में पढ़ने से ही उन्हें निपात कहते हैं। मतलब ये क्या, जैसे ही, भी, तक, ये सारे शब्द क्या होते हैं, निपात के अंतर्गत आते हैं। ये क्या करते हैं, ये ये मतलब किसी भी, इनका अपना ऐसा नहीं अर्थ है कि इनका अपना अर्थ के अंतर्गत, ये किसी शब्द के साथ लगते हैं तो उनका जो भाव होता है या उनका जो अर्थ होगा उस शब्द का, उस पर क्या देने लगते हैं, ये बल देने लगते हैं। तो उसे ही क्या कहा जाता है कि निपात। जैसे वह अभी तक नहीं आया। अब जब आपको ये वाक्य लिख के दे दिया जाए कि वह अभी तक नहीं आया, तक नहीं आया। अब जब आपने ये पूरा वाक्य पढ़ा तो एक बात बताइए, आपने किस शब्द पर बल दिया? वह अभी तक नहीं आया, तक पे आपने बल दिया कि नहीं दिया? दिया ना। मैं भी जाऊंगा, मैं भी जाऊंगा। अब ये वाक्य जब आपने बच्चा लिखा तो आपने मैं भी जाऊंगा ये बोला, तो आपने किस पर बल दिया, किस पर ये बल हुआ? ये जो बल हुआ आपका वो किस पर हुआ? यहाँ पे भी शब्द पर बल हुआ कि नहीं हुआ, बताइए जल्दी से। देखिए, मैं भी जाऊंगा, ये जब भी शब्द आया तो इस पे बल पड़ रहा है कि नहीं पड़ रहा है? पड़ रहा है ना, तो ये भी हमारा क्या हो गया, निपात हो गया। पॉइंट्स क्लियर हुआ सभी को? डन? किसी को कोई कंफ्यूजन नहीं ना? चलो बहुत बढ़िया। आगे देखो, जैसे निपात के बारे में अगर हम बात करते हैं तो निपात के भी कई सारे भेद होते हैं। जैसे देखिए, एक होता है सकारात्मक। सकारात्मक में क्या कहते हैं, जिसमें आप कहते हो जी, हाँ, ये हमारा सकारात्मक। नकारात्मक में क्या हो जाता है, जिसमें आप कहते हो नहीं, ठीक है। निषेधात्मक क्या हो जाता है, मत। जब लिखा रहता ना, फूल मत तोड़ो, मत जाओ, मत करो, ठीक, ऐसे शब्द दिए रहते हैं। तो ये जैसे आपका क्या हो जाता है, प्रश्न बोधक में क्या हो जाता है, आप बोलते हो क्या, कहते हो ना क्या है, क्या करोगे, ठीक है, क्या कहूं, मतलब इसमें प्रश्न के बारे में जब आपका प्रश्न के माध्यम से बल दिया जाता है, या कब भी हो सकता कब जाओगे, कब करें, ठीक, ऐसे शब्द जो हो जाते हैं वो हमारा हो जाता है कब। इसमें हो जाता है जैसे काश, ठीक है, बल प्रदाय में इसी में आता है तक, भी, ही, ये जो सारे शब्द आते हैं। तुलना में क्या हो जाता है, शा, कहते हैं ना तुम सा कोई नहीं, ठीक है, तुम अभी तक कहाँ थे, मैं भी जाऊंगा, मैं ही करूंगा, ऐसे शब्द देते हैं कि नहीं देते हैं? आपका क्या हो जाता है अवधारणा में, जैसे ठीक, लगभग।
तकरीबन, तकरीबन, ऐसे शब्द जो हो जाते हैं ना वो हमारे अवधारण जो बोधक निपात होता है उसमें आ जाते हैं। क्लियर हो रहा है कि नहीं समझ में आ रहा, बता दीजिए। और ये आदर बोधक में जानते हो ना, जी, जी शब्द का प्रयोग किया है। देखो जी हाँ सकारात्मक में भी आता है जब आप वो एक पॉजिटिव उसमें रहता है, और जब वही शब्द आदर बोधक के रूप में किया जाता है, जी मैं कर दूंगा, जी मैं चला जाऊंगा, तब वो हमारा आदर बोधक में जाता है। पॉइंट्स क्लियर हुआ? ये सारे जो होते हैं वो निपात के अंतर्गत, निपात जो होते हैं वो नौ प्रकार के होते हैं, सकारात्मक, नकारात्मक, निषेधात्मक, प्रश्नबोधक, विस्मयादिबोधक, बलदायक, तुलनात्मक, अवधारण बोधक और आदर बोधक निपात। बताइए किसी को कोई कंफ्यूजन? क्लियर ना? जैसे हाँ मैं करूंगा, जी मैं जाऊंगा, ठीक है, नहीं तुम जाओ, तो वहां पे क्या होता है, जिस पे आप बल देते हो, जिस पर एक क्या होता है भाव प्रकट होता है, वही हमारा क्या कहलाता है, निपात कहलाता है। डन बच्चे? अगला देखिए कुछ प्रश्न है, आपने टॉपिक पढ़ा, कोशिश किए हैं कि आपको जो है समझ में आ गई हो चीजें, फिर भी अगर कहीं पे कंफ्यूजन होगा तो जरूर पूछिएगा। अब हम लोग कुछ प्रश्न करते हैं और देखते हैं कि कितना आपको समझ में आया है। ठीक है, देखिए पहला प्रश्न आप सभी के सामने है, निम्न में से किस विकल्प में संबंध बोधक अव्यय शब्द का प्रयोग हुआ है? संबंध बोधक अव्यय जो एक वाक्य का दूसरे वाक्य से संबंध रहता है। ठीक, तुम वहां जाओ, वह वहां जाएगा, तुम वहां से कहां जाओगे? जो आया है वो जाएगा, कृष्ण यहां रहता है। बताना है। देखिए एक वाक्य का अगर आप उनको अलग करेंगे तो पूरा अर्थ नहीं दे पाएंगे वो। यहाँ पे कौन सा वाला है जल्दी बताइएगा। सेकंड वाला, जैसे बहुत सारे बच्चों को लग रहा होगा तीसरा है, जो आया है वह, अब देखो जो आया है कंप्लीट सेंटेंस है ना, वह जाएगा, दूसरा कंप्लीट सेंटेंस ना वो जाएगा, जो भी आपका है। यहाँ पे दोनों कंप्लीट सेंटेंस है, मतलब अगर इनको आप अलग अलग करेंगे तो भी आपको एक पूरा पूरा, लेकिन तुम वहां से कहाँ जाओगे, मतलब वहां जाना फिर कहाँ जाना, दोनों एक दूसरे में जुड़े हैं कि नहीं जुड़े हैं। तो जब जुड़े होते हैं तो वहां पे हमारा क्या हो जाता है, संबंध बोधक अव्यय हो जाता है। मतलब यहाँ पे हमारा कौन सा सेकंड वाला जो विकल्प होगा वो राइट आंसर हो जाएगा। डन बेटा, आगे नेक्स्ट देखते हैं। अव्यय के कितने भेद हैं? एक, दो, पांच, चार।
अव्यय के भेद कितने हैं? यस, देखिए अव्यय के अभी पढ़े हो ना आप सभी लोग, पांच भेद होते हैं, ठीक है। अभी पढ़े हो ना कि भाई हमारा क्रिया विशेषण हो गया, समुच्चय बोधक हो गया, संबंध बोधक हो गया, विस्मादि बोधक हो गया, निपात हो गया। अगर इन केस ये चार पांच नहीं दिया होता ऑप्शन में, आपको देता एक दो तीन चार ऐसे करके दिया होता, तो आप चार पे लगाते तो आप निपात को नहीं मानते, ठीक है। चलिए, और अगर ये भी पूछा हो जाता मूल रूप से अव्यय के कितने भेद होते हैं, तो मूल रूप से भी बच्चे तब चार पे लगाते, तब पांच पे भी नहीं लगाते, भले ऑप्शन में पांच दिया रहता है। अगला, हाँ मैं जरूर आऊंगा वाक्य में अव्यय है क्रिया विशेषण, स्वीकार बोधक, अनुमोदन बोधक, संबोधन बोधक। हाँ मैं जरूर आऊंगा, यस, क्या हो जाएगा? स्वीकार किया जा रहा है ना कि हाँ मैं जरूर आऊंगा, यहाँ पे स्वीकार बोधक अव्यय हो जाएगा। सेकंड वाला जो विकल्प हो जाएगा वो राइट आंसर। आगे नेक्स्ट देखते हैं। वे अव्यय शब्द जिनसे घृणा, सुख, दुख, तिरस्कार आदि का बोध होता है, क्रिया विशेषण अव्यय, संबंध बोधक अव्यय, समुच्चय बोधक, विस्मादि बोधक। वे अव्यय जिनसे घृणा, सुख, दुख, तिरस्कार इन सब का बोध होता है। ये तो इजी सा है। यस, क्या हो जाएगा? उसे विस्मादि बोधक अव्यय के नाम से जानते हैं। बहुत बढ़िया, गुड। आगे नेक्स्ट देखते हैं। राम, श्याम और मोहन गाना गाते हैं, उपयुक्त पंक्ति में कौन सा अव्यय है? संबंध, संबंध, संबंध बोधक, अनुबंध, अन, संबंध बोधक, समानाधिकरण जो है आपका समुच्चय बोधक, व्याधिकरण समुच्चय बोधक। बहुत बढ़िया, सभी बच्चे बताएंगे। यस, देखो यहाँ पे पहली बात संबंध बोधक है ही नहीं और शब्द है इसमें ना, तो ये दोनों ऑप्शन तो आपके ऐसे ही कट जाएंगे। समानादि यानी कि जितना स्थान राम को है, श्याम को है, उतना ही मोहन को भी है, ठीक है। व्याधि में हो जाता है कि भाई किसी को ज्यादा स्थान वो मिल रहा हो, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा थर्ड वाला। डन सभी को। आगे नेक्स्ट देखते हैं। निम्नलिखित में से समुच्चय बोधक अव्यय शब्द कौन सा है? धीरे धीरे, अरे, अथवा, उफ। समुच्चय बोधक, बहुत बढ़िया। क्या है? अथवा, आपको लिख के दे दिया जाए और, अथवा, यवम, या, अतः, ठीक है, किंतु।
परंतु, कुछ भी ऐसा शब्द दिया जाए, ये सारे क्या हो जाते हैं आपके? समुच्चय बोधक अव्यय। समुच्चय बोधक अव्यय के बारे में पता चल गया ना, वाक्य में दे चाहे अलग लिख के दे, कुछ भी देगा। और किस वाक्य में प्रयोग किए जाते हैं? तो संयुक्त वाक्य में, ये भी याद रखना। चिड़िया उड़ नहीं सकती क्योंकि वह घायल है, वाक्य कैसा है? समुच्चय बोधक, संबंध बोधक, यौगिक या फिर क्रिया विशेषण। हमको पता है आप सभी को आ रहा है, अभी बताए हैं। चिड़िया उड़ नहीं सकती क्योंकि वह घायल है, वाक्य है समुच्चय बोधक, संबंध बोधक, यौगिक या फिर क्रिया विशेषण। यस, क्या हो जाएगा? क्योंकि शब्द दिखाई दे रहा है ना, और अथवा एवं भी ऐसा, किंतु परंतु अतः। ऐसा कार्य करो जिससे सबका भला हो, इस पंक्ति में अव्यय बताना है। ऐसा करो जिससे हो, बताइए। यस, ये जो हमारा जिससे शब्द दिया है ना, जिससे, जो, शो, जैसा, तैसा, जिससे, उससे, ऐसा कोई भी शब्द दे दिया जाए, वो सारे क्या हो जाते हैं आपके अव्यय के अंतर्गत आते हैं। और ये सारे किसमें आ जाते हैं? संबंध बोधक अव्यय में आते हैं। चलिए अगला देखिए, घर के भीतर एक मंदिर है, अव्यय किस प्रकार का? समुच्चय बोधक, संबंध, संबंध बोधक, अनुबंध संबंध बोधक, क्रिया विशेषण। बताइए जल्दी से। देखिए के भीतर शब्द दिया जा गया है तो भाई यहाँ पे के भीतर क्यों की है? आपका ना तो क्रिया विशेषण होगा ना तो समुच्चय बोधक होगा। संबंध बोधक, जो संबंध संबंध बोधक है इसमें याद रखिएगा जो हमारा संज्ञा के साथ क्या होता है, विभक्ति जुड़ा होता है, जैसे के भीतर शब्द दिया है, ठीक है, और अनुबंध बोधक में नहीं जुड़ा होता है, ठीक। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, संबंध संबंध बोधक अव्यय हो जाएगा। आगे नेक्स्ट देखते हैं, वह अपने मित्रों सहित आया है, उपयुक्त पंक्ति में अव्यय क्या है? संबंध संबंध बोधक, अनुबंध संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, इनमें से कोई नहीं। सही, जल्दी से। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए आपका जो है विभक्ति के साथ नहीं आया है, यानी कि यहाँ पे आपका भाई समुच्चय बोधक है नहीं, क्योंकि यहाँ पे सहित शब्द का प्रयोग किया गया है, विभक्ति नहीं, इसलिए संबंध बोधक यहाँ पे क्या हो जाएगा, अनुबंध संबंध बोधक अव्यय का प्रयोग किया गया। डन सभी को बताइए।
डन ना, क्लियर हुआ सारे पॉइंट्स? देखो ये वैसे अव्यय का टॉपिक बच्चे बहुत बड़ा है, बहुत ही भयंकर वाला टॉपिक है, लेकिन उतना ज़्यादा आपको भयंकर वाला टॉपिक पढ़ना है नहीं, आपको उतना ही पढ़ना है जितना कि आपके लिए ज़रूरी है, ठीक है। तो जितना आपके लिए ज़रूरी था मैंने पूरी कोशिश की है चीज़ों को समझाने की, फिर भी बच्चे अगर कहीं पे कोई भी कंफ्यूजन होता है, कोई भी डाउट होता है, कुछ ऐसा होता है जो नहीं समझ में आया हो, वो चीज़ आप लोग ज़रूर से ज़रूर पूछ लीजिएगा कि मैम ये चीज़ नहीं समझ में आया है, ठीक है। बाकी मिलते हैं अगली क्लास में और डिस्कस करेंगे बहुत सारी आपसे बातें। पढ़ते रहिए, मस्त रहिए और ये एकदम सोच के चलिएगा अब की बार ना सपने को पूरा करना है, कुछ भी हो जाएगा, कितनी भी मेहनत क्यों ना करनी पड़े, ठीक है। बाकी हिंदी सभी का सेम होता है, ये भी कंफ्यूजन जो बहुत सारे बच्चों को है ना, तो ये कंफ्यूजन दूर है, हिंदी सबकी सेम होती है, किसी का कहीं पे कुछ ये नहीं है कि उनकी कुछ अलग होती है आपकी कुछ अलग होती है। चलिए फिर मिलते हैं, thank you बच्चे, टेक केयर, बाय बाय, ख्याल रखिएगा अपना। और फिर वही कहीं पे कोई भी दिक्कत हो, परेशानी हो तो ज़रूर पूछिए। Thank you, thank you बच्चा लोग मेरे, thank you, take care.